Hello guys, a very warm good morning to all of you. This channel not only Nitish, this channel for loving brother Nitish Kumar. Welcome back to Nitish Commerce Classes as well as Business Tips and Commercial Tips. दोस्तों, आप लोग को कॉमर्स के न्यू सीरीज में आप लोग का स्वागत है। आज आप लोग टाइप टू जो मैं Journal Entry शुरू से मैं बताने वाला हूँ। कल मैंने टाइप वन बताया था, आज मैं टाइप टू बताने वाला हूँ। इसमें यह देखने वाला हूँ कि नगद माल बेचने पर और नगद संपत्ति बेचने पे क्या एंट्री पास की जाती है। इसमें दोनों चीज क्लियर होता है और इसमें यह भी देखने वाले कि लोग कहाँ पे मिस्टेक कर जाते हैं एंट्रीज बनाते समय, अमाउंट लिखते समय। तो वीडियो के अंत तक बने हुए रहिएगा और चैनल नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह से फ्रूटफुल कंटेंट आप लोग को मिलती रहती है। दोस्तों, और पीछे वाला वीडियो आप Accounting क्या होता है, Accounting Terms क्या होता है, अगर नहीं देखे हैं तो वन बाय वन करके आप एंजॉय कर सकते हैं। <clears throat> चलते हैं दोस्तों, बिना समय को वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों देखिए, यहाँ आज का हेडिंग क्या है, माल एवं संपत्ति को नगद बेचने पर, when goods and assets are sold in cash. तो यहाँ पे क्या होता है, जब भी नगद माल बेचते हैं या संपत्ति बेचते हैं तो दोनों साइड्स आपका क्लियर होता है। तो इसमें सबसे पहला आपको जो दिया हुआ है कि when goods sold for cash, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मान लेते हैं कि यहाँ पे आपका डायग्राम आपका छापते हैं, जैसे यहाँ पे आपका मान लेते हैं ये बिजनेस है, तो बिजनेस में क्या आ रहा है, तो यहाँ पे नगद माल बेचने पे गुड्स आपका सोल्ड किया गया कैश, तो कहीं ना कहीं आपका बेच रहे हैं, तो बेचने के बदले में यहाँ पे बिजनेस में आ क्या रहा है, कैश आ रहा है। जा क्या रहा है बिजनेस से, तो यहाँ से गुड्स जा रहा है। तो ये दोनों चीज क्लियर है। तो जो चीज बिजनेस में आता है उसे हम लोग डेबिट करते हैं और जो चीज बिजनेस से जाता है उसे हम लोग क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि when goods sold for cash rupees one lakh. तो यहाँ पे देखिए आपका एंट्री आपके सामने पास किए हुए हैं, कैश अकाउंट डेबिट, और दूसरा में आपको दिया हुआ है टू सेल्स अकाउंट। अमाउंट यहाँ पे दिया हुआ है वन लाख, यहाँ भी लिखे आपका वन लाख। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोलता है, when sold for cash, जब आपका नगद मशीन बेचे हैं तो क्या एंट्री पास होगा। तो यहाँ पे मान लीजिए बिजनेस है, तो बिजनेस में आपका आ रहा है मशीन, सॉरी बेचे हैं तो यहाँ पे आ रहा है कैश, ये तो क्लियर आपको पता है, ठीक है। और दूसरा आपका जा रहा है मशीन, तो यहाँ पे मशीन जो आ रहा है, सॉरी कैश जो आ रहा है, तो आने के बाद हम लोग डेबिट करते हैं, तो कैश आ रहा है, जो चीज बिजनेस में आता है उसको हम लोग डेबिट करते हैं और जो चीज बिजनेस से जाता है उसको हम लोग क्रेडिट करते हैं। तो यहाँ पे एंट्री में आप देख सकते हैं कैश अकाउंट डेबिट और टू आपका मशीन अकाउंट, रुपीज आपका दिया हुआ एटी थाउजेंड, ये भी आपका एटी थाउजेंड है। इसको हम लोग दूसरा मेथड से भी समझ सकते हैं। हम लोग रियल अकाउंट पढ़ चुके हैं, we have read real account. Real account का नियम क्या बोलता है, debit what comes in, credit what goes out. तो कैश is coming, तो कैश को हम लोग डेबिट किए हैं और आपका टू मशीन को आपका क्रेडिट किए हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ कि कैश जो है आपका एक रियल अकाउंट है, सेल्स जो है आपका नॉमिनल अकाउंट है।
तो ये था गाइज आपका, आपका क्वेश्चन नंबर आपका टाइप टू। कल मैंने टाइप वन बताया था। तो जाते जाते क्वेश्चन ये है कि आप ये बताइए कि सेल्स जो है कौन से अकाउंट है, रियल अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट है या पर्सनल अकाउंट है। इस प्रश्न का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। और किसी भी तरह का डाउट है, do you have any doubt, तो please you have to comment in comment box. ठीक है दोस्तों, इस चैनल से जुड़े रहने के लिए, अपना समय को समर्पित करने के लिए हृदयपूर्वक धन्यवाद।